हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर career bhai में मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात ये करने वाले हैं कि आपने भले ही किसी और हम कहें कि स्पेसिफिक फील्ड से रिलेटेड पढ़ाई की हुई है, फिर भी कई बार ऐसी सलाह क्यों दी जाती है कि शुरुआती जॉब BPO में कीजिए, शुरुआती जॉब कॉल सेंटर में कीजिए। तो कौन से कैंडिडेट्स को यहाँ पर जो है वो BPO या कॉल सेंटर में जॉब करने का एक्चुअली फ़ायदा हो सकता है, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं कि एक BPO का या कॉल सेंटर का जॉब जो है वो आपके अंदर एक मतलब सैलरी मिलती है, एक स्टार्ट मिलता है, ये बातें अलग रख दीजिए, लेकिन एक पर्सनालिटी वाइज या स्किल्स वाइज आपके अंदर कौन सी बढ़ोतरी होती है वहाँ पर जॉब करने के बाद, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं कि क्या फ़ायदे हैं यहाँ पर जॉब करने के। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो हम ये समझ लेते हैं कि क्यों ऐसा जो है वो सजेस्ट किया जाता है। तो सबसे बड़ा इसका रीज़न यही है कि BPO या कॉल सेंटर में जॉब करने के लिए बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक आपको हम कहें कि एजुकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक एजुकेशन की ज़रूरत वाले जॉब जो होते हैं उनके अंदर बहुत कम स्पेक्ट्रम में लोग जा सकते हैं, जिनकी पढ़ाई उतनी ज़्यादा स्पेसिफिक हुई है, जो उसके अंदर बहुत ज़्यादा माहिर है। BPO के अंदर क्या है कि आपने अगर 12वीं कक्षा भी पास की हुई है और BPO के जॉब के लिए लगने वाले कुछ स्किल्स आपके अंदर है तो भी आप उसके अंदर जॉब कर सकते हैं। नो मैटर कि आप आ, कौन से फील्ड से आते हैं, कौन से साइड से आते हैं, आपने कॉमर्स किया है, साइंस किया है, आर्ट्स किया है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसकी वजह से BPO जो है वो ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे सकता है। इसकी वजह से आ, हमेशा सलाह दी जाती है कि अगर पहली एम्प्लॉयमेंट कहीं ढूंढनी है तो BPO में ढूंढिए, जल्दी से एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी, जल्दी से आपकी सैलरी शुरू हो जाएगी, कुछ ना कुछ काम आप शुरू कर देंगे। तो ये हो गई इसके अंदर की एक बात कि एक वर्किंग एनवायरनमेंट कैसा होता है, एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट कैसा होता है, वहाँ पर कैसे पेश आना चाहिए, इसका एक अनुभव आप लेते हैं, जिसकी वजह से आगे चल कर के बड़े-बड़े कंपनियों में काम करना आसान होता है। आपको पता चल जाता है कि एक ऑफिस किस तरीके से काम करता है। अगली चीज़ जो इसके अंदर आ जाती है वो ये है कि जिन लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस कम है, जिनको पब्लिक में बात करना थोड़ा सा मुश्किल महसूस होता है, या जो लोग थोड़े से जो है वो शाई हैं, उनके लिए ये फील्ड बहुत अच्छी तरीके से अपने कंफर्ट जोन में बाहर आकर के जो है वो कुछ नया सीखने के लिए जो है वो बहुत बढ़िया हो सकता है। क्योंकि कॉल सेंटर के अंदर क्या है कि आपको डेली हज़ारों लोगों के साथ कॉन्वर्सेट करना पड़ता है। आपके पास कॉल आती हैं, आप कॉल करते हैं, तो उनके साथ अलग-अलग स्वभाव के व्यक्तियों के साथ, कुछ लोग बहुत बातूनी होते हैं, कुछ लोग बिल्कुल बात नहीं करते हैं, कुछ लोग गुस्से वाले होते हैं, कुछ लोग बिल्कुल ही शांत होते हैं। तो इस सभी तरीके के लोगों के साथ बात करने का अनुभव आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से आपकी पर्सनालिटी भी निखरती है। जो आपके अंदर शाइनेस है, आपको पता नहीं है कि बात कैसे करनी है, तो ये इसके जो ट्रेनिंग होता है उसके अंदर भी कवर किया जाता है कि कैसे कॉन्फिडेंस के साथ बात की जाए, बात करने का सही तरीका क्या होना चाहिए। तो ये एक बहुत ज़्यादा आपके अंदर बदलाव आ सकता है। अगली चीज़ ये है कि आपके अंदर जो है वो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड ज़रूर आता है कॉल सेंटर में काम करने की वजह से, क्योंकि कॉल सेंटर के अंदर क्या होता है कि लाइव कॉल चालू है, आप उस आदमी के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं और तभी आपको उसको कुछ सोल्यूशन देना है, उनकी समस्या का निवारण करना है। तो जल्दी से सोचना, प्रेजेंस ऑफ माइंड, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड कि नहीं प्रॉब्लम आ रहा है तो सॉल्व करना, ये मेरा एम होना चाहिए। प्रॉब्लम आ रहा है तो अब मैं क्या करूँ, अब मैं बैठ गया, अब मैं सोच रहा हूँ, अब किसी और को कॉल दे दिया, ऐसा नहीं चलता है। वहाँ पर आपको उनकी समस्या का निवारण करना पड़ता है। तो इसकी वजह से एक प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड और एक पॉजिटिव थिंकिंग, फास्ट थिंकिंग, ये आपके अंदर ज़रूर डेवलप किया जाता है और उसके लिए बाकायदा ट्रेनिंग भी होती है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये है कि अंग्रेज़ी बहुत ज़्यादा सुधर जाती है, क्योंकि मोस्ट ऑफ कॉल सेंटर्स के अंदर जो है वो ऐसे कैंडिडेट्स को ज़रूर प्रेफर किया जाता है जिनकी रिटर्न और स्पोकन दोनों तरीके की इंग्लिश अच्छी है, जिनकी इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर कमांड है। और इसके अलावा अगर आपको एक दो और नेटिव लैंग्वेजेस भी आती हैं तो बहुत अच्छी बात हो जाती है। जैसे कि अभी मैं अगर कहीं BPO में जॉब करने जाऊँ तो मुझे तीन लैंग्वेजेस आती हैं, मुझे इंग्लिश आती है, हिंदी आती है, मराठी आती है, तो ये एक बहुत अच्छी बात हो जाती है। भले ही आपकी इंग्लिश बहुत आला दर्जे की भी नहीं है तो भी इनके साथ जब आपकी ट्रेनिंग होती है तब आपको एक बेसिक इंग्लिश का नॉलेज दिया जाता है। जैसे जैसे आप वहाँ पर काम करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कॉल्स को हैंडल करते हैं, तब आपका इंग्लिश में बात करने का जो डर है वो भी ख़त्म हो जाता है। आप कॉन्फिडेंस के साथ इंग्लिश में बात कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि इंग्लिश तो आती है, क्या बोलना है ये भी दिमाग में तैयार है, लेकिन वो कॉन्फिडेंस के साथ बोला नहीं जाता है। अपने प्रोनाउंसिएशन की वजह से, अपने डिक्शन की वजह से, अपने एक्सेंट की वजह से बहुत ज़्यादा लोग कॉन्शियस हो जाते हैं। तो ऐसे में ये BPO का जॉब आपको बहुत ज़्यादा जो है वो हेल्प कर सकता है। और यकीन मानिए मेरा कि इस तरीके से जब आप कॉल हैंडल करते हैं जो कि फुल्ली इंग्लिश के अंदर होते हैं, तब आगे चल कर के जब आप किसी बड़े कंपनी में काम करते हैं, तब आपको जब कहा जाता है कि भाई इस प्रोडक्ट के लिए हमें प्रेजेंटेशन दीजिए, और जब पूरी बोर्ड मीटिंग बैठी हुई होती है तब उनके सामने बात करने में आपको बिल्कुल हिचकिचाहट नहीं होती है, क्योंकि आपकी शुरुआत के दिनों में आपने ये डर जो है वो ख़त्म कर लिया है। तो ये और एक फ़ायदा यहाँ पर काम करने का होता है।
इसके अलावा क्या फ़ायदा है, तो जनरल जब भी आप कॉलेज से निकलते हैं तब आपका एक माइंडसेट काम करने का नहीं होता है। एक काम करने के लिए जो है वो एक माइंडसेट की ज़रूरत होती है कि आठ घंटे वहीं पर बैठ करके आपको पूरे कंसंट्रेशन के साथ, लगन के साथ काम करना है। क्योंकि कॉलेज लाइफ में ऐसा होता है कि कभी लेक्चर अटेंड कर लिया, कभी नहीं अटेंड कर लिया। हालांकि सभी के साथ ऐसा नहीं होता है, कुछ बहुत ज़्यादा मेहनत करके पढ़ने वाले बच्चे भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर करके ऐसा होता है कि आठ आठ घंटे एक ही जगह पर बैठ करके काम करने की, हम कहें कि एक मेंटल कंडीशनिंग आपकी नहीं होती है। तो इसकी वजह से ऑफिस के अंदर अ, कैसे काम होता है, आठ घंटे आपको बैठ करके कैसे काम करना है, कैसे कंसंट्रेशन करना है, इसी के साथ साथ आपकी जो अ, वक्त पर आने की आदत है वो भी यहीं से बिल्ड होती है। तो जितना ज़्यादा आप पंक्चुअल रहेंगे प्रोफेशनल लाइफ में उतना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके अलावा आपके अंदर प्लानिंग जो है वो भी बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो जाती है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि जब आपका ट्रेनिंग पूरा हो जाता है, आपको काम पर रखा जाता है, तब आपको डेली का कुछ टारगेट दिया जाता है कि आपको इतने कॉल्स अटेंड करने हैं, इतने कॉल्स बाहर यानी कि आउटबाउंड कॉल करने हैं। तो ये मैनेज कैसे करना है, ये इतना टारगेट मैं दिन भर में कैसे मैनेज करूँगा, ये आपको खुद को सोचना पड़ता है। इससे आपके मैनेजमेंट स्किल्स अच्छे तरीके से सुधर जाते हैं। साथ ही साथ आप अगर यहाँ पर ज़्यादा समय तक काम करते हैं, यानी कि तीन साल चार साल तक काम करते हैं, तो आपको जो है वो टीम लीडर की पोस्ट वगैरह भी मिल सकती है। और जनरली क्या है कि जो बच्चे अभी-अभी बारहवीं पास हुए हैं या अभी-अभी ग्रेजुएट हुए हैं वो तकरीबन अठारह से बाईस की उम्र के बीच में होते हैं। तो आप अगर यहाँ पर तीन से चार साल काम करके टीम लीडर बन जाते हैं तो अपने ज़िंदगी के एक बहुत पहले वाले पड़ाव में ही आप टीम को लीड करना जानते हैं। तो इससे क्या होता है, लीडरशिप क्वालिटी आती है। तो आगे किसी बड़े कंपनी में जाएंगे तो आप बिल्कुल डंके की चोट पर यह कह सकते हैं कि मैंने इसके पहले टीम लीडर के तौर पर काम किया हुआ है, मैं जानता हूँ टीम को लीड कैसे करना है। और ये अगर आपके अर्ली स्टेज में आपने हैक कर लिया इसको कि लोगों को कैसे मैनेज करना होता है, कैसे एक टीम को साथ में लेकर के आगे जाना होता है, तो आगे चल कर के आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो सकती है। तो दोस्तों ये सारे फ़ायदे जो है वो आपको कॉल सेंटर का जॉब ज़रूर दे सकता है। भले ही आप बाद में किसी और इंडस्ट्री में जाएं, लेकिन यहाँ पर सीखी हुई बातें जो है वो आपको आगे ज़रूर काम में आ सकती है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कुछ सवाल हैं आपके तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।